ॐ बनुछ्षा करे वरुवान नगीन आपके पास साधना सामत्रिय है उस साधना को मैं तो समझता हम जाला स्यदा है टारी कर्टे पर एक सो एक मारा हो सकते हैं मंत्र चोटा है उसकी स्थाकना कर रात में कर सकते हैं या कलशुभर नगीन अगर जिसने 101 माना पुर्ण की उनको एक हलार एक घृत की आउदी जो देना है मैं कर गुरुपुर्णे माफिदी जो या रहे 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 उनके आउदी पेकर यहीं डलवा दोता सकेवल आपको इसके बाद क्या करना है कि आपको जाकर कहीं पहार पर रात में 8 बजे से रहे का सुवेकिन वेश का बैट गाट कर इस माला को भीना मंतर रफ भीना माला की जब करना है उसके बाद इसकी सादान सभी मिली है, वहां उसमें 11 दिन के बारे में शिकता है, लेकिन अगर आप गुरुस्थान में कल अपने पास नहीं कितार लेकिन इसंग्रा करण है, और आप इस पुलिमा में ग्राण में केवल एक सवर एकमाला करके एक हजार एक आहुच्यां देते इसको कल रात में 1001 पुरुत के आहुटी इसे मदरसे दिलवाली की पूल उप्रहता करता हूँ, मुझे यही इच्छा है कि आप समर्थमान हों, आप शर्किवान हों, और आपके जीवन में एक ऐसी दिवता आए, कि आप कहीं भी जाने के लिए सक्षम हों, और कहीं भी जी झाए और आपको देवान का साथ हों, अइसा ही इच्छा करता हूँ, इस साथना को आपको मेरे साथ केवल टीन बार कंपर बोलना हो, आप जैत गोई, आज रात को करना है, आप को या अद शुभे करना करना हो, गुरू पूजन करने के बार इस साथना को संपलन कर सकते हैं गुरू तोम्हा गुरू विश्णू गुरू देवं नहीं सर्गूरू गुरू साक्षाहत प्रप्रमदस्मा इस्पृ हुआई नूम है इससे पहले कि आप इस साधना को लो, मैं एक गुरू गायत्री को एप बार बोलता हूं जिसको गुर्धायत्री को आप ज्यारा वार मेरे साथ बोलेंगे या आप स्वैन करेंगे, पेहने गुर्धायत्री बोलता हूँ. जिसमें रेखा वहाँ गुरु षी तरह है, वो सामने रखो. और गुरुजी के पुटप्रभ नहाद रखते हुए गुरु गायत भी मेरे साथ ग्यारा बार बोलो बोलो स्वामी, स्री, सची नामन्द, सची नामन्द, सद्गुरु, प्रियम, स्री, निकलेश्वरा नंगर, स्वामी, ममा, सद्गुरु, गुरु प्रमा, गुरु विष्णु, गुरु देव, महिश्वरा, गुरु साक्षा, प्रप्रमा, तस्मै, स्री, गुरु वे नम्हा, आपका बायाहत भगे पर खेले, और राइट हैड फोटो पर लखो, गुरु मन्द ओम, गुरु देवताय, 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 गुरु द करनों सद्गुरु प्रचोध स्गुरु प्रचोधयाौ ओम गुरुदेव ताये वीदिमेह पर्प्रम है की मही। एछ उम् आउ समद्धुन सद्गुर्जोद्या उम् गुरुदेवताया विज महें साथ परक्रहाया अम गुरु देवताय विद महें पर प्रम्हाय विद महें तन्यों सद्गुरु देवताय विद महें पर प्रम्हाय विद महें तन्यों सद्गुरु देवताय विद महें पर प्रम्हाय विद महें तन्यों सद्गुरु देवताय विद महें पर प्रम्हाय विद महें तन्यों गुरु देवताय, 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 गुरु देवताय सद्गुरु, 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 पिशो देयार, अब रुली कपो के सामने रिखो, हाथ जोड़ो, और उजी दिम्यांगरा माला हैं, गले में द्रहान तरो. अली माला जो है, उजी दिम्यांगरा माला है. अब एंगरा मुण और बुली को मैं दो 시청 correcting क्निक षवरिंगा वी, बास्यान तरो, ग्यांगरा मी तो जो को कि दिम्यांगरा शुली को कि दिम्यां नहीं, ट्रीम्या पिभांगरा को. इस साथना को गुरुजी ने हिमाले में कांचन शिलाप के पास हिमाले में ये साथना करवाकर उस कांचन शिलापर उर्भषी को नचाया था ऐसा गुरुजी अपनी साथना में लगते हैं और जो इस साथना को संपन करता है गुरुजी करते हैं उसका गायक होता है और देवापना उसके साथना पर उसके हमेशा उसको मानकर्शन करती है इसलिए आपको कहता हूं कि ये साथना आपी जिमन में आप संपन करो ज्यादा से ज्यादा नहीं गंटा है तीन गंटे से रिक कल गुरुपूर निमा है, आप सभी से और यहां में भी ब्राम्हनों से एक इवेजन करता हूं कि मुझे, मैं रोज पांच बजे यहां अत्री मार्षा और देवताओं के पास थापना हूंगी, आप पूजा को आरा हूं, नहीं कल एक गंटा मुझे एक देड़ी हंटा रेट हो जाएगा, पास सिचे मुझे, क्योंकि मैं भी मुझे भी एकांत में गुरु पूजन करना होता है, इसलिए आप सब से प्रत्ना हैं, और यहां के ब्राम्हनों से प्रत्ना हैं, कर एक दिन के लिए सुबह पांच बजाएं, और दोनों तरफ अत्री मार्षा में, और यहा प्रत्र की गुरु पूर्णिमा काम हम दिवेता के साथ संप्र जाएंगे, जैसे सिधार्ष माधि में करवाए जाता है, और हम यह चाहिए कि गुरु को हम कर प्रत्र हो, हम उतनी स्रेट है या नहीं है, जी गुरु जानते हैं, कि गुरु जी की सद्धा रखना, बक्ति भ प्रत्र की सामने करेंगे, लेकिन आपसे भी से इरेजन है, कि कल जो स्थापित गुरु जी है, कल मैंने जो स्थापना किये, उसका पांच बुजी से लेकर साथ बजे के अंदर, ब्राह्मनों के दौरा अवशे करवाया जाएगा, आर्थी संपन्न होगी, और उसके बाद, यहां स्थेज पर जातर आगे कर तारिकम करेंगे, और सुभे, अक्री मार्शी के जो भी अर्चक है, जो भी पूजा करवाने माने बगरेंगे, वो सब लोग पांच बजे ही वहां पहुंच जाए, और ब्राह्मनों को करता हूँ कि अपने अपने इस से थोड़े जो मिनर अपने बज़े जो भी पास आजाता हूँ, आप सब लोग पूजा संपन करें, अशिरवात देता हूँ, इस सादना के बारे में, मैं जितना ही आपको कहूं, कम है, यह पूरे जन्मों, अपने पूरे जन्मों के दोश्वं को भी बताने वारी सादना है, और आने वारे जि अपने दोश्वं को देखता हूँ, और दूसरा में लगता है और उनको भूख लग रही है, आप उमें सान्नाहों को एकदम कर देता हूँ, और बोलने के लिए आगे बिज़े सोचना बढ़ता हूँ, यह समय मारबार सुरा तो रोजगा है, लेकिन हम कुछ बोलें, कुछ आपार बाएंज देखें, शिषुमारकराम पार सिर्फे लेता हूं, कि उनकी अनियाई ही बहुत है, उनकी साथ रहने बहुत है, और उनके followers बहुत है, तो खाना और सुने में आने उनकी अरिम काई लिता ज़ादा है, कभी मैं किसी को ऊंतियों के देखता हूं, तो समझ देत एक बरहामी राजार अपने बैठे बढ़ते जेवामे आपको कुछ बढ़े ते जेवामाना मेरा पूर जन में क्या थे तो उस देवामाना ने बताया कि मैं तुम बताओ कि दूमें आश्षेत रगएगा बोलो क्या बात तुम एक राजा के पास सेटता के साथ तुमारे पिताजी काम किया कते थे जो राज जोतिशी थे और उन्होंने राजा को एक जोतिशी के बारे में बताया था और जोतिशी को सच हुआ तो राजा ने उसको एक हजार सववरन उद्राइए जी और उनको तुम फुत्र के रूट में उत्रन होई तो तुम जिस दिन उत्रन होे वो गूल नक्षत्र अलगूल गण्णांतर का नक्षत्र था तुछ राजा को लगा कि यहALL पुट्र मेरे को घंडांतर की जंब्मा उसका नाम था रुद्रपशू पुट्र के पुट्र रुट्र पुट्र रोल्ड़ हाथ तो उसने तुने तुम्हें ले जाकर ऑकांची पुरं में रहता था और उसको तुम ने ले जाकर समुद्र में करड़ी की पीटी में डाउतर बहा दिया तुम बहते बहते स्री लंका सिम्हल की तरफ देगे और वो पीटी को वहां की सिम्हल के थोड़े दोगों ने जहां मैं राजा था जिसने रावन की लंका बनाई थी क्योंकि अन्मान जी ने रावन की लंका को जला जेटा सुने की लंका को बात में जो दुविशन वापस आये तो उसको ठीक करने के लिए फिर मैं को अभमान गया और कहा कि जरी हुई लंका को ठीक करो तो मैं वहां ही आकि जो राक्षष शिप भी कर आयते है वह समूतर में विहार कर रही तो उसमें नहुतर को गण चान के लिए टीक को अठीच थी आ भीया, तो उसमने लिखा कि सुभा शुभा एक लग्री के प्टी आ लगे। उसमें ऊस लग्री के पटी को उठाया है तो उसमें छोटा सा बालत है उसने उसको उठा कर ले लिया उस चाया और उस बीटी की दुनों की दोस्ती हो गई और बढ़ने लगे बाद में मैं ने उनको इस दिव शास्त्र का सब ज्यान दिलाया सब करने के बाद उस चाया ने ही कहा कि यह दिव इतना फुरुष जोतिश को यानता है सारे सास्त्र का ग्याता हुआ और पीटा के करण तो उसमें उसे साह शादी के बात कें अच्षान जोड़ि थे विशय कोा कि तुम कुअ महान अंद्वान हो, इस सारी सीजों को जानते हो। विषञ्ट को कहा कि आ इत्ने महान है कि रामसंद आए, तो दो कहा दerson कि यहां, क्यों नहीं ч, मैं यहां क्यों नहीं रहे। तो विषञ्ट कहते हैं कि रामसंद जी कर दोए जनमोहमित स्वर्गाद अपी रड़ी सी, मेरी जनमोहमित से अपर पुछ नहीं है। तब वहां के इस आचाय को जो रुद्रपुष्ण के नाम से बायक का दिनुमा था उसने कहा कि मेरी भी इच्छा है, जब मैं यहां दर्मा में था में रखली की पड़ी में आया तो मैं मेरी जनमोहमित से बात सुनी। तो उनने कहा कि तुम्हारी जनमोहमित के अपर उतना है कि इतने जरूर है कि तुम्हें कानचीपुरम में किसी रुद्रपुष्ण नाम के ब्रामन की घरसे के उत्पन होए थे। उनने कहा कि तुम मुझे अधर जागनी के आधनिया दो तो मैं वहां चला जाओंगा। तो je जो तो बुला कि तुझे इसका इसने दिया तो उनने कहा कि मैं चात्वपुरम मे कुर्ण मे कर पकाह। एप मुझे संद्य करते हो तो आपकी जीए का भी घिटा पराप्थ होगी ऐसा ही शरूर देता हूं एक पाधियाई गोश करएए का आग़शनी प्रामन की आप सब्जो जब करें खाना खाई या सुना शूजाए कि आपकी इच्छा साधना देना मारू दिस्म करना मेरा काँ अश्रवाद देता हूं